Hello students, myself Manoj Sharma, team botany CLC Sikar. बेटा आज अपन सॉल्यूशन करने जा रहे हैं अपनी टेस्ट सीरीज मोस्ट पॉपुलर India की आपके क्या है टेस्ट सीरीज है, एनसीईआरटी बेस्ड पेपर, पूरे BOTANY का पेपर का अपन क्या है वन टू वन अपन क्या है एक एक क्वेश्चन का क्या करते हैं सॉल्यूशन करते हैं। सारा पेपर फुल्ली आपके क्या था एनसीईआरटी बेस्ड था, फिर भी कोई छोटी मोटी आपको कोई दिक्कत आई है तो फिर अपन इसका क्या देख लेते हैं सॉल्यूशन। चलो बेटा एक एक क्वेश्चन का अपन सॉल्यूशन लेते हैं। पहला है 136 BOTANY part, plant diversity first. क्या कह रहे हो आप? सिस्टमैटिक्स टर्म डेरिवेट डेराइव्ड फ्रॉम, यानी कि सिस्टमेटिक टर्म जो है वो आपके कहां से डेराइव हुई है, तो ये आपके क्या है सिस्टेमा नेचुरी जो है वो आपके बुक थी किसकी, कैरोलस लीनियस की। तो इन्होंने कहा कि ऑर्गेनिज्म जो हैं उनका आपके क्या सिस्टमेटिक अरेंजमेंट जो होता है वो आपके लिया जाता है किसमें, सिस्टमेटिक्स में। और ये टर्म जो है वो आपके दी थी किसने, कैरोलस लीनियस ने। तो ये लैटिन वर्ड है और जो आपके क्या है सिस्टेमा से आपके क्या हुआ है बेटा, ओरिजिनेट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उस पर अपन बात करते हैं, क्या कहोगे आप? नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है आपका which of the Whittaker's kingdom not have well defined boundaries, यानी कि आपके व्हिटेकर के जो फाइव किंगडम सिस्टम है कौन कौन से हैं, मोनेरा है, मोनेरा है, प्रोटिस्टा है, फंजाई है, प्लांटी है और आपके क्या है एनिमेलिया। इनमें से बेटा आपके क्या है प्रोटिस्टा जो था उसकी बाउंड्रीज जो है वो आपके क्या नहीं थी, वेल डिफाइंड नहीं थी। कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे थे जैसे क्लेमाइडोमोनास हो गया जिसको आप प्लांटी में भी रख सकते हो और कहां रखते हो, प्रोटिस्टा में भी रखते हो। तो कुछ ऑर्गेनिज्म आपके ऐसे रहे जिनकी आपके क्या है जो बाउंड्रीज थी उनको आप प्लांटी में भी रख रहे हो, प्रोटिस्टा में भी रख रहे हो, किसी अदर किंगडम में भी आ रहा है और इसमें भी आपके क्या है इंक्लूड है। तो यहां जो मेन जो था वो आपके कौन है, प्रोटिस्टा। तो आंसर जो जाएगा वो बेटा आपके क्या जाएगा, प्रोटिस्टा। नेक्स्ट अपन बात करें क्वेश्चन की तो फिर है आपके क्या कि अगर आपको क्या है नंबर, क्या है नंबर, स्ट्रक्चर और behaviour of chromosome are used as a criteria for classification under the branch of, यानी कि आपके क्या है ये कैरेक्टर, एक तो नंबर लेना है, एक स्ट्रक्चर लेना है, एक बिहेवियर लेना है किसका, क्रोमोसोम्स का। ये आप क्या है क्लासिफिकेशन या डाइवर्सिटी जो है जिसमें अपन पढ़ते हैं टैक्सोनॉमी में, तो टैक्सोनॉमी की किस ब्रांच के साथ ये डील करेंगे, तो एनसीईआरटी का सीधा सीधा आपके क्या है स्टेटमेंट है ये कि नंबर, स्ट्रक्चर और, और बिहेवियर ऑफ क्रोमोसोम जो देखा जाता है वो आपके किसमें देखा जाता है बेटा, साइटोटैक्सोनॉमी में। देखो आप क्या करो, क्रोमोसोम जो है वो रिलेटेड किससे है बताओ, कहां मिलेगा आपको, सेल में। तो सेल की आप स्ट्रक्चर देख रहे हो तो वो आप किसमें देखोगे, साइटोटैक्सोनॉमी में। ओके बेटा, तो आंसर आपके जाएगा कौन सा, फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट अपन चलते हैं।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है आपके मैच द कॉलम, ठीक है। कॉलम आपसे क्या करवा रहा है, ये मैच करवा रहा है। चलो कॉलम अपन मैच कर लेते हैं। कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकंड को आपको क्या करना है, मैच करना है। अब यहां आपको क्या दिए हुए हैं, बॉटनिकल गार्डन्स दिए हुए हैं और इनकी लोकेशन आपसे पूछी है कि कौन सा बॉटनिकल गार्डन कहां लोकेट है। सीधा एनसीईआरटी का क्वेश्चन है बेटा। देखो royal botanical garden, royal botanical garden आपके कहां था, क्यू जो है वो आपके लोकेट है कहां, इंग्लैंड में। तो it means यहां बेटा जी आपके क्या आएगा, सेकंड, ठीक है। इंडियन बॉटनिकल गार्डन आपके कहां लोकेट है, हावड़ा में, ठीक है। तो हावड़ा आपको दिया हुआ है क्या, थर्ड, तो यहां आपके क्या आ जाएगा बेटा, third. National botanical research institute बेटा जी आपके कहां है, लखनऊ में, तो यहां आपके क्या आ जाएगा, फर्स्ट। यानी कि सही सीक्वेंस होगा सेकंड, थर्ड और फर्स्ट। तो यहां ये आपके सेकंड, थर्ड और आपके फर्स्ट। तो क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है रॉयल बॉटनिकल गार्डन क्यू जो है वो आपके कहां था, इंग्लैंड में। इंडियन बॉटनिकल गार्डन जो है वो आपके कहां है, हावड़ा में। और नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो आपके कहां है, लखनऊ में। ओके बेटा, तो सीधा सीधा देखो आप सारी जो डीलिंग हो रही है वो आपकी क्या हो रही है, एनसीईआरटी बेस्ड। मोस्टली क्वेश्चंस जो है वो फुल्ली क्या है, एनसीईआरटी बेस्ड, और आपने बहुत अच्छे से आपके क्या है स्कोर भी किया होगा। ओके बेटा, अब देखो नेक्स्ट अगर अपन चलें तो नेक्स्ट आप क्या कहोगे, 140 क्वेश्चन, 140 क्वेश्चन में आप क्या कह रहे हो बेटा, देखो Linnaeus, Linnaean system of classification was based on, भाई लीनियस जो है उसका क्लासिफिकेशन सिस्टम जो था वो आपके कैसा था, टू क्लासिफिकेशन सिस्टम। क्या था, टू क्लासिफिकेशन सिस्टम, या इसको अपन कहते हैं टू किंगडम सिस्टम। क्या था, टू किंगडम सिस्टम। और ये टू किंगडम सिस्टम बेटा जो मेनली बेसिस था वो आपके किस पे बेसिस था, मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स पे। किस पे बेसिस था बेटा, मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स पे। तो आपके क्या है, Linnaean system of classification was based on, तो किस पे आएगा, मॉर्फोलॉजी। तो मॉर्फोलॉजी आंसर आपके चला जाएगा क्या, फर्स्ट। ओके बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं। देखें आप नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है आपके क्या, match column first with column second and select the correct option from codes given below. यहां भी आपको क्या है, जो भी आपके कॉलम है उनकी आपके क्या करनी है, मैचिंग करनी है। चलो मिलाते हैं। यहां आपको फाइव क्या दिए हुए हैं बेटा, किंगडम दिए हुए हैं। अब इन फाइव किंगडम से रिलेटेड कौन कौन सा ऑर्गेनिज्म है उसके बारे में बेटा जी आपसे पूछा गया है। देखो आप मोनेरा, तो मोनेरा में आपके कौन, क्लेमाइडोमोनास और सोलेनम नहीं आएंगे, तो बेसिलस और ऑसिलेटोरिया दोनों आपके क्या हैं, बैक्टीरिया। तो ए जो है बेटा जी उसका आपके आएगा क्या, सेकंड। फिर है दूसरा है आपके प्रोटिस्टा, तो प्रोटिस्टा में आपके कौन कौन आते हैं, यूग्लिना और ट्रिप्नोसोमा, तो या, यानी कि आपके क्या हो जाएगा, थर्ड।
फिर अपन बात करें किसकी, फंजाई की, तो फंजाई जो है वो आपके क्या है, म्यूकर और पेनिसिलियम, यानी कि यहां आपके क्या आ जाएगा, फोर्थ। प्लांटी में आपके आ जाएगा कौन, क्लेमाइडोमोनास और सोलेनम, तो यहां आपके क्या हो जाएगा, फर्स्ट। और एनिमेलिया में बेटा आएगा फेलिस और पैंथेरा, यानी कि आपके क्या हो जाएगा यहाँ फिफ्थ। ठीक है, यहां आपके आ जाएगा क्या, फिफ्थ। तो सीक्वेंस रहेगा second third fourth, second third four, first और फाइव, यानी कि आंसर आपके रहेगा क्या, फर्स्ट। आई बात बेटा समझ में? देखो आप क्या कह रहे हो, मोनेरा जो है उसमें आपके कौन है, बेसिलस और ऑसिलेटोरिया। आगे बात समझ में? प्रोटिस्टा में आपके युगलिना और ट्रिप्नोसोमा, फंजाई जो है उसमें आपके कौन आएगा, म्यूकर और पेनिसिलियम, और आपके प्लांटी जो है उसमें आपके कौन है, क्लेमाइडोमोनास और सोलेनम, और एनिमेलिया जो है उसमें आपके कौन आएगा, फेलिस और पैंथेरा। तो it means अगर इनको आप मैच करोगे तो आंसर आपके जाएगा कौन सा, फर्स्ट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन अपन बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखें आप नेक्स्ट क्वेश्चन अगर अपन देखें तो आपके क्या होगा, Given figure is filamentous blue green algae Nostoc, यानी कि नॉस्टॉक का आपको क्या दे रखा है, फिगर दे रखा है। इस फिगर में ये आपसे ए और बी कर रखा है, इसमें आपसे मैच करवा रहा है कि ए क्या है और बी क्या है। चलो अपन बात करते हैं। तो देखो आप क्या कहोगे, ए और बी की अगर आप बात करोगे तो यहां जो है given figure is of filamentous blue green alga Nostoc, identify the parts marked as A and B and select the correct option. देखो ए जो है वो बेटा आपके क्या है, हेट्रोसिस्ट। क्या है, हेट्रोसिस्ट। और बी जो है वो आपके क्या है, म्यूसिलेजिनस आपके क्या है, सीथ। ये आपके क्या है, म्यूसिलेजिनस सीथ। ठीक है, ये आपके हो गया क्या, म्यूसिलेजिनस सीथ। यानी कि पहला है हेटेरोसिस्ट और दूसरा आपके होगा श्लेष्मा का क्या, आवरण। तो यहां आंसर जो है वो आपके हो जाएगा क्या, फर्स्ट। आ रही है बात समझ में? तो यहां आंसर जो जाएगा वो आपके क्या जाएगा बेटा, फर्स्ट। तो देखो बेटा अपन बात कर रहे हैं किसकी, इसकी, कि आप क्या कह रहे हो, cyanobacteria are used in agriculture fields for crop improvement. ठीक है, क्रॉप इंप्रूवमेंट के लिए अपन इनको क्या करते हैं, यूज करते हैं। क्यों? क्रॉप इंप्रूवमेंट में इनका यूज तभी आ पाएगा जब ये प्रोडक्टिविटी को क्या करें, इंक्रीज करें। यानी कि आप कह रहे हो साइनो जीवाणु का उपयोग कृषि क्षेत्र में फसल सुधार में किया जाता है, क्योंकि ये करते हैं। देखो ये N2 fixation करके और आपकी प्रोडक्टिविटी यानी कि उत्पादकता को बेटा क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं। तो it means इनका जो मेन कॉज है कि अपन इनको काय में, क्रॉप इंप्रूवमेंट में या फसल सुधार में यूज करते हैं, तो वो है आपके क्या, N2 fixation. तो आंसर आपके कौन सा जाएगा, फर्स्ट, यानी कि आपके N2 fixation. Next अगर बेटा अपन बात करें तो फिर आप क्या कहोगे, देखो।
नेक्स्ट जो है वो है the concept of contagium vivum fluidum, ये आपके किसने दिया है? देखो आपके क्या है, एक वैज्ञानिक हुए थे आपके कौन, बिजरिंक, ठीक है। कौन से वैज्ञानिक हुए थे? बिजरिंक। बिजरिंक जो है, बिजरिंक ने जो है आपके कहा क्या, contagium vivum fluidum, contagium vivum fluidum, यानी कि इनके आपके कहने का मतलब क्या था कि इन्होंने आपके क्या थे, इन्फेक्शियस जो भी आपके क्या थे प्लांट थे, उनकी लीफ से आपके एक जूस लाइक स्ट्रक्चर निकाली, जिनको इन्होंने हेल्दी प्लांट पे आपके क्या किया, स्प्रे किया। तो इन्होंने देखा कि हेल्दी प्लांट जो है वो भी इन्फेक्ट हो जाता है, तो इन्होंने कहा कि ऐसा कोई भी इन्फेक्शियस फ्लूइड है जो कि आपके क्या है, हेल्दी प्लांट्स को आपके क्या कर देता है, इन्फेक्टेड कर देता है, उनको इन्होंने कहा था कॉन्टेजियम वाइवम फ्लूडियम। और इससे रिलेटेड आपके कौन थे, एम डब्ल्यू बिजरिंक, ठीक है। और आपको पता ही है वायरस का जो क्रिस्टलाइजेशन जो किया था बेटा, वो आपके किया था किसने, स्टैनले ने। किसने किया था बेटा, स्टैनले ने। तो यहां आंसर जो जाएगा वो आपके जाएगा सेकंड, यानी कि एम डब्ल्यू बिजरिंक, ठीक है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन बढ़ते हैं। देखो फिर आपके आ गया है वापस क्या, match column first with column second, select the correct option from the codes given below. दिए गए कार्ड द्वारा कॉलम फर्स्ट व कॉलम सेकंड को आप क्या कीजिए, सुमेलित कीजिए। चलो मिलाते हैं अपन। इसमें सबसे पहले आपसे पूछ रहा है कौन, प्लांट वायरस। कौन पूछ रहा है कि प्लांट वायरस आपके कौन सा है? तो देखो आपके kuru disease, potato spindle tuber, polio और टोबैको मोज़ेक वायरस। तो टोबैको मोज़ेक वायरस जो है वो आपके कौन सा है, प्लांट वायरस। तो यहां बेटा जी आपके आ जाएगा फोर्थ। एनिमल वायरस जो कि एनिमल में आपके डिजीज कॉज करता है, तो वो आपके कौन है, पोलियो का वायरस है। थर्ड वायरॉइड्स, वायरॉइड्स जो है इसकी डिस्कवरी आपके की थी टीओ डाइनर ने, और ये आपके क्या है, इससे डिजीज जो होती है वो आपके क्या है, PSTD, potato spindle tuber disease. तो पीटी पीएसटीडी आपके कहां दे रखा है, सेकंड में, तो यहां आपके आ जाएगा सेकंड। और प्रियॉन्स जो है वो कॉज करते हैं बेटा आपके कुरू डिजीज, ठीक है। तो यहां आ जाएगा फोर थ्री सेकंड और फर्स्ट, फोर थ्री सेकंड और फर्स्ट। आंसर बेटा जी आपके कौन सा होगा, फर्स्ट। पक्का? चलें आगे। I hope आपका पेपर बहुत अच्छा हो रहा होगा। देखो आपने देखा भी है हर क्वेश्चन कहां से बेटा, एनसीईआरटी बेस्ड। अगर पेपर में आपको बहुत अच्छे से स्कोर करना है तो आप एनसीईआरटी की एक एक लाइन पे बेटा क्या करेंगे, फोकस करेंगे। तो अपन सोच सकते हैं कि अपने NEET में 360 आउट ऑफ कितने आएंगे, 360। ओके बेटा आगे चलो। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके कौन सा है, biological concept of species by species was given given by. भाई आपके क्या है, बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट जो था किसका, स्पीसीज का, वो आपके किसने दिया था बेटा, मेयर ने। और ये आप ढंग से जानते हो, एवोल्यूशन में भी पढ़ते हो, ये ये जन्निक पृथक्करण यानी कि रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन पे आपके क्या था, बेसिस था। तो आप क्या कहते हो, biological concept Biological concept of species ये आपके किसने दिया था? मेयर ने। ठीक है, किस पे बेसिस था बेटा आपके? ये रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन पे। किस पे बेसिस था? रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन पे। देखो आप क्या कहते हो कि मेयर आपके कहते हैं मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर, क्या? मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर ऑर्गेनिज्म का ऐसा आपके ग्रुप जिनमें आपके इनब्रीडिंग आपके क्या हो, पॉसिबल हो, और इनब्रीडिंग से फर्टाइल ऑफ स्प्रिंग क्या करते हो, जनरेट करते हो, इन सारे ऑर्गेनिज्म का जो ग्रुप है उसको आप कहोगे क्या, स्पीसीज। तो स्पीसीज जो वर्ड है या species, biological concept of species जो है वो आपके किसने दिया था, मेयर ने, और किस पे बेसिस था, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन पे। तो आंसर बेटा आपके चला जाएगा कौन सा, फोर्थ। ओके बेटा, तो यहां आंसर जो है वो आपके क्या होगा, फोर्थ। आंसर जो है अपने कौन सा हो जाएगा, फोर्थ। तो मेयर ने आपके बायोलॉजिकल कॉन्सेप्ट ऑफ स्पीसीज दिया है और वो आपके किस पर बेसिस है बेटा, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन पे आपके क्या है, बेसिस है। ओके बेटा, नेक्स्ट चलते हैं अपन। ऑल मल्टी सेलुलर, देखो कॉन्सेप्ट को समझे बेटा आप क्या दे रहा है, देखो एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है एकदम। क्या कह रहा है, ऑर्गेनिज्म जो है वो आपके कैसा है, मल्टी सेलुलर। कैसा है, मल्टी सेलुलर है। तो मल्टी सेलुलर आपके क्या है, it means आपके क्या है, ये प्रोटिस्टा भी नहीं है और आपके मोनेरा भी नहीं है। ठीक है, मल्टी सेलुलर हो गया। तो फिर कह रहा है हिटेरोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म, यानी कि ऑटोट्रॉफिक नहीं है तो हिटेरोट्रॉफिक है, तो फिर या तो आपके कौन है, बोलो भाई, सीधा सा आ गया, मल्टी सेलुलर है तो प्रोटिस्टा और मोनेरा नहीं होगा, और हेटेरोट्रॉपिक है क्योंकि प्लांटी जो है वो आपके क्या है, ऑटोट्रॉपिक, तो सीधा सा आपके क्या आ गया, हेटेरोट्रॉपिक आ गया, जिसमें नॉन सेलुलोजिक क्या है, सेल वॉल। नॉन सेलुलोजिक का मतलब हो गया सेल वॉल काय की बनी हुई है, सेलुलोज से कंपोज नहीं है। तो ऐसा किसमें होता है बेटा, फंजाई में। क्यों, क्या कहते हो, ये मल्टी सेलुलर हैं। कैसे हैं, मल्टी सेलुलर हैं। इसके अलावा इनमें क्या मिलेगा आपको, लूज टिश्यू। और फिर यहां कहते हो आप सेल वॉल जो बनी हुई है वो आपके सेल वॉल है नॉन सेलुलोजिक। कैसी है, नॉन सेलुलोजिक। फिर कहोगे कि सर ये किसकी बनी हुई है, तो ये आपके बनी हुई है काय की, काइटिन की। तो ये ऑर्गेनिज्म जो आपको दिया हुआ है वो आपके कौन है, फंजाई। तो सभी बहुकोशिकीय सेलुलोज विहीन कोशिका भित्ति युक्त विषमपोषी जीवों को निम्न के अंतर्गत सम्मिलित किया गया है। तो किसके अंतर्गत सम्मिलित किया है बेटा, फंजाई के अंतर्गत। पक्का। देखो नेक्स्ट अपन चलें तो Most of the archaebacteria respire, अधिकांश आर्की जीवाणु जो है वो आपके श्वसन किससे करते हैं, ठीक है। तो आपको पता ही है आर्की बैक्टीरिया मोस्टली बेटा आपके कैसे होते हैं, एनारोबिक। ये ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में आपके क्या करते हैं, श्वसन करते हैं। तो यहां आपके आ जाएगा क्या, in the absence of oxygen, यानी कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ये आपके क्या करते हैं, श्वसन, ठीक है। In the absence of oxygen, oxygen की एब्सेंस में ये क्या करते हैं, श्वसन करते हैं। तो 148 का आंसर जो आपके जाएगा वो कौन सा जाएगा, सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट बेटा जो आपके क्वेश्चन है वो अपन लेते हैं क्या, कीज are. देखो कीज में आप क्या कहते हो, कीज में आपके क्या है, बहुत सारी चीजें हैं, थोड़ा सा अपन आपको डिटेल में बता देता हूं कि कीज जो है वो इसमें आप कितने की, टू कैरेक्टर्स की आप क्या करते हो, बात करते हो, उनको अपन कहते हैं क्या, कपलेट। क्या बोलते हो बेटा उनको आप, कपलेट, ठीक है। इसके अलावा आप क्या कहते हो कि कीज जो हैं वो आपके सिमिलरिटीज और डिसिमिलरिटीज पे आपके क्या होती हैं, बेसिस होती हैं। एक में से इनको आपके क्या है, सेलेक्ट कर लिया जाता है और दूसरे को आपके क्या कर दिया जाता है, छोड़ दिया जाता है। इसका एवरी स्टेटमेंट जो होता है बेटा उसको अपन कहते हैं क्या, लीड। और आप कहते हो कीज जो है वो आपके क्या हैं, बुक्स हैं, और ये बुक्स जो होती हैं वो नेचर में आपके कैसी होती हैं, एनालिटिकल। कैसा होती हैं, एनालिटिकल। तो ये नेचर जो है इनका आपके कैसा है बेटा, एनालिटिकल, यानी कि ये आपके क्या है, प्रकृति में आपके कैसी होती हैं, विश्लेषणात्मक, यानी कि यहां आंसर आपके जाएगा कौन सा, सेकंड। ये आपके क्या हैं, प्रकृति में कैसी हैं, एनालिटिकल, यानी कि किसी भी चीज को, किसी भी कैरेक्टर को ये आपको क्या करके बताएंगी, एनालिसिस। बहुत सारी चीज हैं जैसे फ्लोरा हो गया, फ्यूना हो गया, मोनोग्राफ हो गया, मैनुअल्स हो गए, कैटलॉग्स हो गए, इन सबको आप किसके अंदर लेते हो बेटा, कीज के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन चलते हैं बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। देखो क्या कहोगे नेक्स्ट क्वेश्चन में, यहां वापस आपके फाइव किंगडम सिस्टम से आपके क्या है बेटा, क्वेश्चन है। देखो क्या कह रहा है इसमें, सामान्यतः सेलुलोज रहित कोशिका भित्ति उपस्थित होती है, generally non cellulosic cell wall is present. देखो पहले आप चलोगे मोनेरा में, मोनेरा में ये आपकी होती है किसकी, पेप्टाइडोग्लाइकेन की, तो मोनेरा इस कैटेगरी में आ जाएगा। प्रोटिस्टा को अगर आप लोगे तो भाई प्रोटिस्टा में आपके क्या है, दिक्कत है, युगलिना जो है वो आपके क्या है, सेलुलोजिक सेल वॉल क्या है, कंटेनिंग है, तो यहां आपके प्रोटिस्टा बेटा नहीं आएगा। फिर आप लोगे फंजाई, फंजाई में आपके बनी हुई है काइटिन की, तो इस कैटेगरी में फंजाई आपके आ जाएगा। इसके अलावा आपके क्या है, अगर अपन बात करें तो कौन आएगा, प्लांटी, ये तो आएगा ही आएगा, प्लांटी अपन को जिक्र ही नहीं कर रखा तो ये आपके आएगा। इसके अलावा आपके कौन, एनिमेलिया, ये आपके सेल वॉल क्या है, एब्सेंट है। ठीक है, तो it means यहां आपके कौन कौन आ रहे हैं? मोनेरा, फंजाई और प्लांटी। यहां आपको ऑप्शन में क्या क्या दे रखा है बेटा? मोनेरा एंड फंजाई। तो आंसर आपके चला जाएगा कौन सा? Monera and fungi. हर चीज को आप अच्छे से एनालिसिस कर करके पढ़ें ताकि आपका क्वेश्चन क्या ना हो, गलत ना हो। एक एक कॉन्सेप्ट जो है उसको आप क्लियर रखें बेटा, तब तो आपके क्वेश्चन में कहीं आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। हर चीज के आप डेप्थ में जाएं, एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन को आप ढंग से पढ़ें कि कौन सी लाइन कह क्या रही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बेटा 151 की तरफ। In kingdom Plantae the organisation of body become. ठीक है, चलो अपन प्लांटी के साथ सब में ही देख लेते हैं कि आप देखो क्या कहते हो आप। यहां अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले है आपके कौन? मोनेरा। मोनेरा के बाद है बेटा प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा के बाद है फंजाई, फंजाई के बाद है प्लांटी, और प्लांटी के बाद है बेटा क्या? एनिमेलिया। ठीक है, ये आपके कैसा है बेटा? यूनिसेलुलर। ये आपके कैसा है? यूनिसेलुलर। ये आपके कैसा है? मल्टी सेलुलर। लेकिन मल्टी सेलुलर के साथ साथ यहां आपको मिलेंगे लूज टिश्यू। क्या मिलेंगे बेटा? Loose tissue. यहां आपके मिल जाएगा क्या? टिश्यू प्लस ऑर्गन, टिश्यू मिल जाएगा और आपके बेटा क्या मिल जाएगा? ऑर्गन। यहां आपके ऑर्गन मिल जाएगा एंड आपके क्या मिल जाएगा? ऑर्गन सिस्टम। ठीक है, तो ये आपके बात कर रहा है किसकी? प्लांटी की। तो यहां टिश्यू और ऑर्गन आपके क्या रहेंगे? प्रेजेंट। तो it means जो स्तर होगा वो टिश्यू और ऑर्गन लेवल का है, ऊतक और आपके कैसा है? अंग स्तर का। यानी कि आपके आंसर जो बेटा होगा वो आपके होगा कौन सा? थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो आप क्या कहोगे, नेक्स्ट अगर अपन चलें तो फिर है आपके क्या, देखो बहुत इंपॉर्टेंट आपको क्वेश्चन दे रखा है, शेप आपसे क्या की गई है, पूछी गई है। ठीक है, मिलाते हैं अपन, चलो ये कह रहा है क्या, correct identify giving the A B C and D. ठीक है, फिर आप कह रहे हो क्या, यहां आपके क्या है, correctly identify given diagram A B C और डी। दिए गए चित्र में ए बी सी डी को आपको क्या करना है बेटा, पहचानना है। चलो पहचानते हैं। ए जो है वो आपके बैक्टीरिया की क्या दी गई है बेटा, फॉर्म दी गई है, और ये फॉर्म आपके कैसी है, विब्रियो। क्या है ये, विब्रियो। दूसरा जो दिया गया है वो आपको दिया गया है कौन, साइनोबैक्टीरिया, और ये साइनोबैक्टीरिया जो है वो आपके कौन सा हो जाएगा, नॉस्टॉक। कौन सा हो जाएगा, नॉस्टॉक। थर्ड जो है बेटा ये आपके क्या है, ये डायग्राम है आपके किसका, बैक्टीरियम का। ये डायग्राम जो है वो आपके किसका है, बैक्टीरियम का। और अगर फोर्थ में आप लोगे तो ये है आपके कौन, बैक्टीरियोफेज। कौन है, बैक्टीरियोफेज।
ये आपके क्या है, बैक्टीरियोफेज। तो फर्स्ट जो है वो तो आपके है क्या, विब्रियो, दूसरा है आपके नॉस्टॉक, तीसरा है बैक्टीरियम और चौथा है आपके क्या, बैक्टीरियोफेज। तो आंसर यहां जो मैच हो रहा है वो आपके कौन सा है बेटा, थर्ड। यहां सीधा सा है, ये विब्रियो है, ये आपके क्या है, नॉस्टॉक है, ये आपके किसका, बैक्टीरियम का डायग्राम दे रखा है और वो आपके किसका है, बैक्टीरियोफेज का। तो it means यहां जो आंसर जाएगा वो बेटा जाएगा आपके कौन सा, थर्ड। बोलो सही है क्या? देखो आप हर चीज पे गौर करें, हर जो क्वेश्चन है वो एनसीईआरटी से बहुत अच्छे से क्या किया गया है, फ्रेम किया गया है। कहीं डायग्राम पूछा जा रहा है, कहीं मैच the column पूछा जा रहा है, कहीं आपको कीज के क्वेश्चन पूछे गए। तो हमारी कोशिश है कि हम हमको लाइन टू लाइन एनसीईआरटी क्या करवाएं बेटा, कवर करवाएं। ओके बेटा, देखें अपन नेक्स्ट अगर अपन बात करते हैं तो आप क्या कहोगे, नेक्स्ट जो है वो है आपके क्या, Taxonomic studies of various species of plants, animals and other organism are useful in. देखो आप क्या कह रहे हो कि अपन टैक्सोनॉमिक स्टडी कर रहे हैं अपन का की वेरियस स्पीसीज की। Taxonomic studies of various species of plants, animal and other organism are useful as. पौधों, जंतुओं तथा अन्य जीवों की विभिन्न प्रजातियों का वर्गीकी अध्ययन किसमें आपके क्या है, उपयोगी है। ठीक है, आप कहोगे एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री, बिल्कुल साहब एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री में आपके क्या है, यूजफुल है। इससे अपन को बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलती है, कौन सी इसकी स्पीसीज है, कौन सा इसका आपके क्या है ऑर्डर है, कौन सा इसका जीनस है, इसकी क्या इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है, ये सारी जानकारियां आपको मिलती हैं। इंडस्ट्री और फॉरेस्ट्री बिल्कुल आपके काम में आएगी, किस जाति का आप कौन सी इंडस्ट्री में यूज कर रहे हो। जैसे अपन प्रोटीन के फॉर्मेशन में एससीपी में आजकल माइक्रो ऑर्गेनिज्म का अपन क्या कर रहे हैं, खूब सारा यूज कर रहे हैं। एलोवेरा का यूजफुल आजकल कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में आपके क्या हो रहा है, खूब हो रहा है। तो हर चीज में आपके क्या है, ये इंफॉर्मेशन एग्रीकल्चर में भी काम आएगी, फॉरेस्ट्री में भी काम आएगी। फॉरेस्ट्री में काम आ रही है तो इंडस्ट्री में भी क्या आएगी, काम में आएगी। नोइंग our bio resources, अपनी जैव मंडल की जानकारी, बिल्कुल अपने जैव मंडल की जानकारी में ये इंफॉर्मेशंस जो है वो आपके क्या रहेंगी, यूजफुल रहेंगी। तो कुल मिला के बेटा जी अपन बात करें तो ये इंफॉर्मेशन आपको हर एक चीज में क्या देंगी, हेल्पफुल रहेंगी, चाहे वो आपके एग्रीकल्चर हो, चाहे फॉरेस्ट्री हो, चाहे इंडस्ट्री हो, चाहे आपके नोइंग our bio resources हो। तो यहां आंसर जो जाएगा बेटा वो आपके जाएगा क्या, ऑल ऑफ these. तो आपके क्या है, पौधों और जंतुओं के अन्य जीवों की विभिन्न प्रजातियों का वर्गीकी अध्ययन जो है वो इन सारी चीजों में आपके क्या है, चाहे कृषि हो, वानिकी हो, उद्योग हो, वानिकी हो, अपने जैव मंडल की जानकारी हो, हर एक चीज की इंफॉर्मेशन बेटा जी अपन को क्या करता है, प्रोवाइड करवाता है।
नेक्स्ट अगर अपन बात करें बेटा तो अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें तो देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ आपसे क्या है, कॉलम क्या करवा रहा है कि कौन सा स्टेटमेंट आपके क्या है सही है और कौन सा स्टेटमेंट जो है वो आपके क्या है गलत है। चलो अपन करते हैं। Why five kingdom system classification proposed by R H Whittaker 1969। पांच जगत वर्गीकरण आर एच व्हिटेकर ने प्रतिपादित किया था, कब? 1969 में। बिल्कुल ये आपके क्या है करेक्ट स्टेटमेंट है पहला। Five kingdom classification is phylogenetic classification, बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन में मेंशन है कि ये आपके क्या है उद्विकासीय जातिवृत्तीय वर्गीकरण है, फाइलोजेनी पे आपके क्या है बेसिस है। फिर कह रहे हो सेल स्ट्रक्चर बिल्कुल इसमें काम में ली गई थी, थैलस ऑर्गेनाइजेशन काम में लिया था, मोड ऑफ न्यूट्रिशन इन्होंने काम में लिया था, are also include criteria of five kingdom classification. कोशिका संरचना, सुकाय संगठन, पोषण की विधि को भी पांच जगत वर्गीकरण के मानदंडों के रूप में क्या किया गया है, सम्मिलित किया गया है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है बेटा, ये भी आपके क्या है सही है। Aristotle also proposed phylogenetic classification, नहीं, अरस्तु का जो वर्गीकरण था वो आपके फाइलोजेनेटिक नहीं था, तो यहां आपके क्या बोल दिया इन्होंने, झूठ हो गया। तो यहां आपके क्या है वन टू थ्री, यानी कि कितने स्टेटमेंट सही हैं, तीन, तो आंसर आपके चला जाएगा बेटा कौन सा, सेकंड। पक्का पक्की। देखो हर स्टेटमेंट अपन ने कहां से उठाया है, एनसीईआरटी से। आपको थोड़ा सा घुमाने की कोशिश कर रहा है, कॉन्सेप्ट आपके क्लियर है, तो I think आपका हर क्वेश्चन जो है वो क्या हुआ होगा, सही हुआ होगा। चलो आगे अपन अप्रोच करते हैं क्वेश्चन को। ये है pili are structure of bacteria are present. देखो पिली जो है वो आपके सेल बायोलॉजी में भी आपको इसका क्वेश्चन दे रखा है। तो पिली जो है वो आपके क्या है, देखो सबसे पहले आपको पता चलना पड़ेगा ये आपके इलोंगेटेड आपके क्या है स्ट्रक्चर है। आ रही है बात समझ में? देखो क्या कह रहा है ये, देखो क्या कह रहा है ये, पिली जो है, आप क्या कह रहे हो, पिली, पिली जो है वो आपकी क्या है, इलोंगेटेड ट्यूबुलर आपके क्या है स्ट्रक्चर, ट्यूबुलर क्या है स्ट्रक्चर। ये बेटा जी आपके काय में हेल्पफुल होती है, सेक्सुअल रिकॉम्बिनेशन में। किसमें? Sexual recombination. Sexual recombination के आपको पता है डायरेक्ट डीएनए का अगर ट्रांसफर होता है तो इसको अपन क्या कहते हैं, सेक्सुअल रिकॉम्बिनेशन, जिसके तीन मेथड हैं, कौन कौन सा बोलो, ट्रांसफॉर्मेशन, दूसरा है कॉन्जुगेशन और थर्ड है ट्रांसडक्शन। उसमें से काम में आती है किसमें, कॉन्जुगेशन में। देखो कॉन्जुगेशन में जो आपके क्या है, ये कॉन्जुगेशन ट्यूब बनती है।
ये जो कॉन्जुगेशन ट्यूब बनी है जिसकी सहायता से प्लाज्मिड जो है उसको यहां से आपके कहां क्या स्थानांतरित किया जाता है, उसमें ये आपके क्या होती है, हेल्पफुल होती है। तो ये आपके क्या है, पिली जो पाई जाएगी, जो आपके डोनर है प्लस है, उसकी आपके क्या है, उसमें आपके क्या है, आउटग्रोथ है। तो ये क्या कह रहे हो, प्रोटोप्लाज्मिक आउटग्रोथ होती है किसकी, डोनर सेल की। मैं क्या कह रहा हूं, बैक्टीरिया जो है उसमें डीएनए का डायरेक्ट ट्रांसफर आपके होता है सेक्सुअल रिकॉम्बिनेशन। उसका एक मेथड है कौन सा, कॉन्जुगेशन। उस कॉन्जुगेशन में जिसमें सेल में प्लाज्मिड होता है या जो डोनर होता है उसको पॉजिटिव कहते हैं, और जो रेसिपिएंट होता है वो आपके क्या होता है, नेगेटिव। तो यहां आपके क्या है, डोनेट ये कर रहा है तो ये पॉजिटिव है, ये आपके गेन कर रहा है तो ये क्या है, नेगेटिव। तो यहां पिली आपके प्रेजेंट होगी इस पॉजिटिव में, डोनर में, जो आपके क्या है, कॉन्जुगेशन ट्यूब बना के प्लाज्मिड का कुछ पार्ट जो है वो आपके डोनेट करेगा किसको, रेसिपिएंट को। तो कुल मिला के मैं बात करूं तो पिली जो है वो प्रोटोप्लाज्मिक आउटग्रोथ है किसकी, डोनर सेल की। तो आंसर जो है वो आपके हो जाएगा कौन सा, सेकंड। ठीक है, ये दाता कोशिका के जीव द्रव्य की आपके क्या है, बाह्य वृद्धि। नेक्स्ट बेटा अपन चलें तो नेक्स्ट आप कह रहे हो क्या, which is not a symptoms of symptom of viral infection in plant. कौन सा लक्षण पौधों में विषाणु जनित रोगों का नहीं है? तो देखो विषाणु जनित रोगों से या वायरल डिजीज से ड्वार्फिंग एंड स्टंट, स्टंटिंग आपके क्या होती है, ग्रोथ होती है, बिल्कुल सही है। देखो आप क्या कहोगे, which is not a symptoms of viral infection in plants, dwarfing and stunted growth, बौनापन तथा अवरुद्ध वृद्धि, बिल्कुल कैरेक्टर है साहब। मोजेक फॉर्मेशन, मोजेक का निर्माण, बिल्कुल कैरेक्टर है साहब। लीफ रोलिंग एंड कर्लिंग, पर्ण का लिपटना तथा मुड़ना, बिल्कुल आपके कैरेक्टर है। पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज, ये कैरेक्टर जो होता है वो आपके होता है किसका, वायरॉइड्स का। तो रॉन्ग जो है वो आपके क्या है, फोर्थ, क्योंकि ये कैरेक्टर आपके किसका है, वायरॉइड्स का। तो ये आपके फोर्थ जो है बेटा आपके क्या हो गया है, रॉन्ग। ओके, नेक्स्ट अपन चलते हैं बेटा आगे। तो यहां रॉन्ग जो हो जाएगा वो आपके कौन सा है, फोर्थ। हाँ बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है 157, ठीक है। 157 में क्या कह रहे हो, how many of given terms represents to family for different living organism. यानी कि आपके क्या है, ये वेरियस टर्म्स दे रखी हैं, इनमें से कौन कौन फैमिली को क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। तो देखो फेलिडी कर रहा है, कैनिडी कर रहा है, ठीक है, पॉइसी कर रहा है और कॉन्वॉन्वुलेसी कर रहा है। तो यहां आपके कौन करेंगे, फोर, क्योंकि पैंथेरा आपके क्या है, जीनस है, डिप्टेरा फैमिली में इंक्लूड नहीं है, इंसेक्टा आपके फैमिली में इंक्लूड नहीं है। तो कौन कौन सा हो जाएगा, फेलिडी, कैनिडी, पॉइसी और कॉन्वॉन्वुलेसी। यानी कि आंसर जो है वो आपके जाएगा कौन सा, फोर। ओके बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर अपन बात करें तो फिर आप कहोगे क्या, Find out the incorrect statement, गलत कथन को ज्ञात कीजिए। सही है, चलो करते हैं अपन। Linnaeus use Systema Naturae as the title of his publication. Linnaeus ने अपनी किताब का शीर्षक आपके सिस्टेमा नेचुरी आपके क्या किया था, उपयोग किया था। तो यहां इन्होंने आपके क्या है, सिस्टेमा नेचुरी बिल्कुल आपके क्या किया था, यूज किया था, तो ये आपके क्या है, सही है। दूसरा है Solanum, Petunia and Datura are included under the three different genus in one family. सही है, ये आपके क्या है, अलग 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 आपके क्या है, जीनस हैं, लेकिन फैमिली इनकी आपके क्या है, सोलेनेसी क्या है, सेम है। Solanaceae and Convolvulaceae are included in Polemoniales. तो सोलेनेसी एक फैमिली है, कॉन्वोलेसी एक फैमिली है, इनको एक आपके सिमिलर किस में रखते हैं बेटा अपन, ऑर्डर में रखते हैं, और ये ऑर्डर आपके कौन सा होगा, पॉलीमोनियल्स। तो ये भी आपके क्या है, ठीक है। तो यहां इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपके क्या जाएगा, नन ऑफ these. तो यहां आंसर जो जाएगा वो आपके क्या जाएगा, फोर्थ, यानी कि आपके सारे स्टेटमेंट सही हैं, गलत इनमें से आपके कोई भी नहीं है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें क्वेश्चन की तो है 159, इन अर्लियर क्लासिफिकेशन सिस्टम, जिसको अपन कहते हैं two kingdom, two kingdom given organisms are include under the kingdom, यानी कि अपन टू किंगडम सिस्टम की बात करें तो इन सबको आपके कहां इंक्लूड किया गया है। तो आपके इन सब में कौन कौन है, देखो बैक्टीरिया दे रखा है आपको, ब्लू ग्रीन एल्गी दे रखी है, मॉसेज दे रखे हैं, फर्न दे रखे हैं, जिम्नोस्पर्म दे रखा है और एंजियोस्पर्म दे रखा है। बेटा जी इन सबको आपके किसमें, टू किंगडम सिस्टम जो कि आपके किसका था, कैरोलस लीनियस का, उन्होंने इसको इनको सबको आपके किसमें रखा था, प्लांटी में। तो आंसर जो है वो आपके चला जाएगा कौन सा, फर्स्ट किंगडम प्लांटी। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर है 160, यहां आपको match the following column first and second, यानी कि कॉलम फर्स्ट और सेकंड को आपको क्या करना है, मैच करना है। चलो करते हैं। सबसे पहले है क्या, archaebacteria. Archaebacteria, bacteria survive at 100 degree Celsius temperature, तो ये 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे आपके क्या करते हैं, सर्वाइव करते हैं, बिल्कुल सही है। तो यहां आपके क्या है, एक तो इसके लिए आ जाएगा कौन सा, first, contain branch chain of lipid in membrane, बिल्कुल सही है, सेकंड भी आ जाएगा। फिर है आपके फोटो ऑटोट्रॉफ, आपके क्या है, फोटो ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया नहीं, बायोगैस का आपके क्या करते हैं, प्रोडक्शन करते हैं, बिल्कुल करते हैं। फिर आप कह रहे हो क्या, perform N two fixation eubacteria करता है, नहीं। Found in gut region of cows and other ruminant animals, तो यहां आपके और कौन सा आ जाएगा, सिक्स, ठीक है। You bacteria के लिए आपके क्या आएगा, फोटोऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया है, बिल्कुल सही है, थर्ड आ जाएगा। इसके अलावा आपके क्या है, परफॉर्म करते हैं आपके क्या, एन टू फिक्सेशन, तो कौन सा आ जाएगा, फिफ्थ। तो चलो मिलाते हैं, फर्स्ट सेकंड फोर और सिक्स है ना, फर्स्ट सेकंड फोर और सिक्स और थर्ड और फाइव आ जाएगा इसमें, तो आंसर आपके जाएगा क्या, फोर। ठीक है, तो आप क्या कह रहे हो, देखो आर्की बैक्टीरिया ये आपके जीवाणु जो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर जीवित रहते हैं, बिल्कुल सही है। इनकी झिल्ली में आपके क्या है, लिपिड की शाखित श्रृंखला है जो इनको आपके क्या है, स्थायित्व क्या करती है, प्रदान करती है। प्रकाश संश्लेषी स्वपोषी आपके you bacteria में आते हैं, ये बायोगैस का निर्माण करते हैं, N two fixation you bacteria करेगा, और गायों तथा अन्य रूमिनेंट जंतुओं के किसमें मिलेंगे, आंत्र भाग में। ठीक है, तो आप क्या कह रहे हो, आपके आर्की बैक्टीरिया के लिए हो जाएगा फर्स्ट सेकंड फोर और आपके सिक्स, you bacteria के लिए हो जाएगा थ्री और फाइव। बोलो पक्का है क्या? चलो आगे चलते हैं अपन। नेक्स्ट अगर अपन चलें तो आप कह रहे हो bacteria perform reproduction during unfavourable condition. देखो आप क्या कह रहे हो, अनफेवरेबल कंडीशन में बैक्टीरिया बेटा क्या करता है, एक मोटी वॉल कंटेनिंग स्ट्रक्चर बनाता है। इसमें इसका क्या रहता है, जेनेटिक मटेरियल क्या रहता है, कंजर्व रहता है, जिसको अपन कहते हैं क्या, एंडोस्पोर। और ध्यान रखना ये एंडोस्पोर जनन के लिए नहीं है, काय के चिरकालिकता यानी कि परनेशन के लिए क्या है, स्ट्रक्चर है। क्यों कहोगे परनेशन के लिए है? एक बैक्टीरिया जो है वो बनाता है एक एंडोस्पोर, एक बैक्टीरिया क्या बनाएगा, एक एंडोस्पोर बनाएगा, और एक एंडोस्पोर जर्मिनेट होके वापस आपके क्या बनाएगा, एक बैक्टीरिया। तो ये अपने अस्तित्व को बचाए रखने के लिए, अपने सर्वाइवल के एक्सिस्टेंस के लिए जो है आपके करता है, वो आपके क्या करता है, एंडोस्पोर फॉर्मेशन। तो यहां आंसर बेटा आपके जाएगा कौन सा, थर्ड। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आप कहोगे क्या, organism living in salty areas at high temperature are called. देखो ये आप आर्की बैक्टीरिया में पढ़ते हो, कौन कौन से होते हैं आर्की बैक्टीरिया? जो मीथेन प्रोड्यूस करते हैं, जो दलदली क्षेत्रों में पाए जाते हैं, वो आपके होते हैं मिथेनोजन। दूसरा जो सॉल्टी एरियाज में पाए जाते हैं वो होते हैं हेलोफिल, और जो बहुत ज्यादा एसिडिक कंडीशन और हाई टेम्परेचर पे पाए जाते हैं वो आपके होते हैं थर्मो एसिडोफिल। तो यहां आपके क्या है, क्या कह रहा है ये, सॉल्टी एरियाज में जो मिलेगा बेटा वो आपको मिलेगा कौन, हेलोफिल्स। तो आंसर जो जाएगा आपके कौन सा जाएगा, सेकंड। फिर नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपका होगी क्या, देखो बीजीएआर ब्लू ग्रीन एल्गी आपके क्या हैं, you bacteria हैं, और you bacteria blue green algae जो है वो ऑक्सीजनिक आपके क्या करता है, फोटोसिंथेसिस करता है। तो ये आपके क्या हैं, फोटोसिंथेटिक आपके क्या हैं, ऑटोट्रॉप्स। तो ये आपके क्या हो जाएंगे, फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप्स। ठीक है, तो बीजीए जो हैं वो आपके क्या हैं, photosynthetic autotroph, photosynthetic autotroph oxygenic आपके क्या करते हैं, फोटोसिंथेटिक। तो ये आपको कौन से ऑप्शन में दे रखा है बेटा, फर्स्ट ऑप्शन में। तो आंसर आपके जाएगा कौन सा, फर्स्ट। ठीक है, नेक्स्ट जो है उस पर अपन चलते हैं तो है in which organism reproduction is not synonyms which growth. देखो कौन से ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनमें आपके क्या है ग्रोथ और आपके रिप्रोडक्शन क्या है, सिनोनिम है। ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन जो है वो आपके क्या होते हैं, सिनोनिम्स। ये आपके किसमें होते हैं बताओ, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में। किसमें होते हैं, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में। तो देखो बैक्टीरिया आपके क्या है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, सही है। प्रोटोजोआ में भी होंगे, प्रोटिस्टा में भी होंगे, क्योंकि ये तीनों ही क्या हैं, यूनिसेलुलर। लेकिन फिलामेंटस एल्गी जो है वो आपके क्या होते हैं, मल्टी सेलुलर। तो यहाँ आंसर जो जाएगा वो बेटा जाएगा फोर्थ। तंतुकीय शैवाल जो हैं इसमें ग्रोथ और रिप्रोडक्शन आपके एक दूसरे के सिनोनिम नहीं है। क्यों? क्योंकि ये मल्टी सेलुलर आपके क्या है, ऑर्गेनिज्म है। हर वर्ड हर क्वेश्चन आपके कहां से उठाया गया बेटा, एनसीईआरटी से। बहुत अच्छा आपके क्या है पेपर है, और I hope मैं आपकी एक उम्मीद रखता हूं कि आपका पेपर बहुत शानदार हुआ होगा। फिर आप कहते हो क्या, classification which is based on evolutionary relationship of various organism. विभिन्न जीवों के उद्विकासीय संबंधों पर जो आधारित क्लासिफिकेशन होते हैं, देखो आर्टिफिशियल मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स पे बेसिस होते हैं, जो आपके क्या है, ये आपके पहला जो आर्टिफिशियल है ये तो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स पे क्या होता है, बेसिस होता है। नेचुरल मॉर्फोलॉजिकल के साथ साथ इंटरनल कैरेक्टर्स पे बेसिस होता है। The four kingdom classification Copeland ने दिया था। जाति वृत्तीय वर्गीकरण जो है वो आपके किस पर, फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन जो है वो उद्विकासीय संबंध यानी कि इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप पे आपके क्या होते हैं, बेसिस होते हैं। तो बेटा जी आंसर यहां बनेगा फोर्थ, तो आंसर जो जाएगा यहां आपके क्या जाएगा, फोर्थ। ओके बेटा नेक्स्ट लेते हैं अपन। देखो यहां कह रहा है match the following and choose the correct combination from giving given option. निम्न का मिलान कीजिए और दिए गए विकल्पों में से सही का संयोजन कीजिए। करते हैं, वीट जो है उससे रिलेटेड है आपके कौन, पोएल्स। कौन रिलेटेड है, पोएल्स। ठीक है, देखो वीट जो है उससे रिलेटेड है पोएल्स, चार आ जाएगा। मैंगो जो है उससे रिलेटेड है सैपिडेल्स, तो क्या आ जाएगा, थर्ड आ जाएगा। हाउस फ्लाई से रिलेटेड है कौन, डिप्टेरा, तो आपके कौन आ जाएगा, सेकंड। और मैन का जो आपके क्या है ऑर्डर है वो है प्राइमेटा, तो क्या आ जाएगा, फर्स्ट। यानी कि यहां सबके आपसे क्या पूछे गए हैं, ऑर्डर। वीट का है पोएल्स, मैंगो का है सैपिडेल्स, हाउस फ्लाई का है डिप्टेरा और मैन का है प्राइमेटा। तो फोर थ्री सेकंड फर्स्ट, तो फोर थ्री सेकंड और फर्स्ट आंसर आपके चला जाएगा बेटा कौन सा, सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आप क्या कहोगे, देखो the most complex and defining characters of living organism, सजीवों का सर्वाधिक जटिल और परिभाषित लक्षण जो है, भाई सबसे कॉम्प्लेक्स जो फीचर जो है सजीवों का वो बेटा जी आपके कौन सा है बताओ, सबसे आपके क्या है कॉम्प्लेक्स फीचर जो है। देखो इस क्वेश्चन में आपसे क्या कह रहा है ये, The most complex and defining characters of living organism, जीवों का सर्वाधिक जटिल तथा परिभाषित लक्षण है, तो कौन सा होता है? कॉन्शियसनेस, यानी कि चेतना। चेतना आपके क्या है? सबसे ज्यादा जटिल और सुपरिभाषित आपके क्या है? लक्षण है। फिर आप क्या कहते हो यहां भाई, यहां आपके क्या आएगा? थर्ड आएगा। तो आप क्या कह रहे हो यहां? चेतना जो है वो आपके क्या है? सबसे सुपरिभाषित और जटिल लक्षण है। क्या कहते हो आप? ह्यूमन जो है, कौन? ह्यूमन जो है उसमें आपके क्या पाई जाती है? सेल्फ कॉन्शियसनेस। क्या पाई जाती है? Self consciousness. क्योंकि अपन देखो इसमें तीन चीजें हैं बेटा, चलो आपको मैं पूरा ही बता देता हूं। स्टिमुलाई, फिर है सेंसिटिविटी और फिर है कॉन्शियसनेस। कोई भी आपके क्या है डिटेक्टेबल चेंज होता है एनवायरनमेंट में, कोई भी आपके क्या है एनवायरनमेंट में चेंज हो रहा है उसको कहते हैं स्टिमुलाई। स्टिमुलाई को आइडेंटिफाइड करने की जो कैपेसिटी है उसको अपन कहते हैं क्या? सेंसिटिविटी। और इसके लिए रेस्पॉन्स जनरेट करने की जो कैपेसिटी है उसको अपन कहते हैं क्या? कॉन्शियसनेस। और कॉन्शियसनेस पे आपका खुद का कंट्रोल हो तो इसको अपन कहते हैं सेल्फ कॉन्शियसनेस। और सेल्फ कॉन्शियसनेस की प्रेजेंस के कारण ही ह्यूमन अर्थ पर सबसे डेवलप ऑर्गेनिज्म क्या किया जाता है बेटा? कैलकुलेट किया जाता है। ठीक है, तो यहां आपकी आ जाएगी कौन? कॉन्शियसनेस। नेक्स्ट आप कहोगे correct ascending order of taxonomic hierarchy is. भाई आपके क्या है? असेंडिंग ऑर्डर देखना है बेटा, तो असेंडिंग ऑर्डर में आप क्या कहोगे? देखो डिसेंडिंग ऑर्डर जो है वो तो आपके क्या होता है, देखो मैं बना रहा हूं, क्या होता है? K D C O F G S, K D C O F G और एस, ये तो आपके क्या है? डिसेंडिंग ऑर्डर है। और अगर असेंडिंग ऑर्डर में चलना है तो आप इधर से इधर आए, species, genus, family, order, class, division और फाइलम और आपके क्या है? किंगडम। तो मिला लो इसको आप, देखो क्या कह रहे हो? स्पीसीज, फिर आपके क्या आ जाएगी? जीनस, फिर आपके क्या आ जाएगा? फैमिली, फिर ऑर्डर, फिर क्लास, फिर डिवीजन, फिर आपके क्या आ जाएगा? किंगडम। It means answer जो है वो आपके कौन सा हो जाएगा? सेकंड। अगर आपको डिसेंडिंग में चलना है तो K D C O F G S, kingdom, division, class, order, family, genus और स्पीसीज। और आप उल्टे आ रहे हो तो ऑर्डर आपके कैसा है? असेंडिंग। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आप क्या कहोगे? मेन फंक्शन ऑफ मीजोसोम, क्या कहते हो आप? बैक्टीरिया की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इसमें क्या मिलती है? फोल्डिंग्स मिलती हैं। बैक्टीरिया की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इसमें आपकी क्या मिलती हैं? फोल्डिंग्स मिलती हैं। और ये फोल्डिंग्स जो हैं वो परफॉर्म करती हैं क्या बेटा? रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन यानी कि श्वसन। तो मीजोसोम का मेन फंक्शन जो है वो आपके क्या है? श्वसन यानी कि आपके रेस्पिरेशन। तो आपके मेन फंक्शन जो हो जाएगा वो आपके क्या है? रेस्पिरेशन। ठीक है, तो आंसर आपके जाएगा कौन सा बेटा? फोर्थ। हाँ तो बेटा देखो 170 क्वेश्चन को अपन देखें, आइडेंटिफाई ए बी सी और डी, यानी कि ए बी सी डी को अपन को क्या करना है? आइडेंटिफाइड करना है। तो आपके क्या है? ए जो है वो आपके क्या है? हेड। ठीक है, ए जो है वो आपके क्या रहेगा? हेड।
ए जो है वो आपके क्या है, हेड। बी जो है वो आपके क्या है, कॉलर। एनसीईआरटी का डायग्राम है सीधा। सी जो है वो आपके क्या है, सीथ। और डी जो है वो आपके क्या है बेटा, टेल फाइबर। टेल आपके क्या है, फाइबर। तो ऐसा आपके कहां दे रखा है, हेड, कॉलर, सीथ और टेल फाइबर। तो आंसर जो जाएगा वो आपके कौन सा जाएगा बेटा, थर्ड। ठीक है, एनसीईआरटी का डायग्राम है सीधा सीधा। नेक्स्ट अगर अपन बात करें, free RNA infectious agent that was smaller virus and causes plant disease. क्या कह रहा है बेटा, फ्री आरएनए इंफेक्शियस आपके क्या है, एजेंट है। देखो फ्री आरएनए जिसका मॉलिक्यूलर वेट वायरस से आपके कम है, ये तो होता है वायरॉइड्स, ठीक है। और अगर इन्फेक्शियस प्रोटीन पार्टिकल हो तो ये आपके क्या हो जाता है, प्रियॉन्स। तो ये आपके क्या है, इसमें आंसर जो जाएगा वो आपके क्या है, वायरॉइड्स, ठीक है। तो इन्फेक्शियस आरएनए पार्टिकल जो हैं वो आपके कौन हैं, वायरॉइड्स। और ये बात समझ में क्या जाएगा, वायरॉइड यानी कि थर्ड। अगर यहां इन्फेक्शियस प्रोटीन पार्टिकल होता तब आपके आंसर कौन जाता, प्रियॉन्स। तो यहां आपके कौन आ जाएगा, वायरॉइड। जानते ही हो आप किसने, टीओ डाइनर ने क्या की थी, डिस्कवरी की थी। और इससे डिजीज कौन सी होती है, PSTD, potato spindle tuber disease. Next बेटा अपन बात करें तो फिर क्या कहोगे, देखो नेक्स्ट जो है आपको दे रखा है colourless, unicellular, cell wall bound, spherical और rod shaped micro organism that lacking organised nucleus is called. देखो आप क्या कह रहे हो, कलरलेस हैं, यूनिसेलुलर हैं, सेल वॉल बाउंड हैं, स्फेरिकल हैं और rod shaped micro organism that lacking organised nucleus. Organised nucleus नहीं है तो ये आपके किस में आ गया, मोनेरा में, ठीक है। अब यहां मोनेरा की आपके क्या है, दो चीजें दे रखी है। देखो माइकोप्लाज्मा यहां इसलिए फिट नहीं बैठेगा क्योंकि यहां आपके क्या कहा है, सेल वॉल आपके क्या है, बाउंड। वायरस आपके हो नहीं सकता, बैक्टीरिया अपन ले सकते हैं, साइनोबैक्टीरिया यहां क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहां आपके क्या दिया है, कलरलेस। साइनोबैक्टीरिया आपके कैसा होता है, बोलो, ब्लू ग्रीन, ठीक है। तो यहां आंसर जो चला जाएगा बेटा वो आपके कौन सा जाएगा, थर्ड, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो अपन लें तो आप क्या कहोगे, which of the following group include under Monera kingdom according to the Whittaker's classification. Whittaker के वर्गीकरण के अनुसार कौन सा समूह मोनेरा जगत में रखा गया है, ठीक है। तो आप क्या कहोगे, फोटोसिंथेटिक प्रोकैरियोट्स बिल्कुल रखे गए हैं, फोटोसिंथेटिक एंड कीमोसिंथेटिक प्रोकैरियोट्स ये भी अपन देख लेते हैं, फोटोसिंथेटिक भी होंगे, कीमोसिंथेटिक भी हैं, और इसमें हेटेरोट्रॉफिक प्रोटो प्रोकैरियोट्स को भी अपन क्या करते हैं, इंक्लूड करते हैं। तो आंसर यहां आपके कौन सा जाएगा बेटा, थर्ड। देखो आप क्या कहते हो, सर्वाधिक न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी जो है, सर्वाधिक पोषणीय विविधता जो है वो आपकी किसमें पाई जाती है, बताओ, मोनेरा में। क्यों? यहां देखो ऑटोट्रॉप होंगे दोनों, फोटोऑटोट्रॉप और कीमोऑटोट्रॉप। इसके अलावा हेटेरो, हेटेरोट्रॉप में ये पैरासाइट भी हो सकते हैं और आपके क्या है सेप्रोबिक भी आपके क्या हो सकते हैं प्रेजेंट। तो यहाँ मैक्सिमम न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी है, ये फोटोसिंथेटिक भी हो सकते हैं, कीमोसिंथेटिक भी हो सकते हैं और हेटेरोट्रॉफिक प्रोकैरियोट्स भी आपके हो सकते हैं बेटा, ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन चलें तो देखो आप क्या कहोगे, correctly match list first with list second, यानी कि लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड को आपको करेक्टली क्या करना है, मैच करना है। चलो करते हैं अपन। फर्स्ट का हो गया वायरस, ठीक है। तो वायरस की अगर अपन बात करें तो पोटैटो स्पिंडल नहीं होता। इसके अलावा वाटर ब्लूम कैसे होगा, बीजीए से होगा। फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ देख लेंगे अपन। स्मॉल पॉक्स आपके किससे होता है बताओ, किससे होता है स्मॉल पॉक्स? वायरस से। टीओडाइनर ये आपके वायरॉइड्स में आएंगे, तो यहां आपके आ जाएगा क्या, टाइफाइड। क्या आएगा बेटा, टाइफाइड। तो एक तो यहां आपके क्या रहेगा बताओ, टाइफाइड यानी कि सेवन। इसके अलावा किससे रिलेटेड पूछा है बेटा आपसे, पहला पूछ रहा है आपसे वायरस। चलो वायरस की बात कर लेते हैं। पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज नहीं, वाटर ब्लूम नहीं, फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप नहीं, स्मॉल पॉक्स होगा और हर्पीज होगा, यानी कि फोर और आपके क्या आएगा सेवन। तो फोर और सेवन आपको किसमें, इसमें भी दे रखा है, यहां आप ऐसे कर लें, फोर आ जाएगा और आपके क्या आ जाएगा सेवन, ठीक है। वायरॉइड्स जो है इसमें आपके कौन आ जाएगा, एक तो पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज और टीओडाइनर ने इसकी क्या की थी, खोज की थी। तो फर्स्ट और फाइव, यहां आपके क्या आ जाएगा, फर्स्ट और फाइव। फिर है बैक्टीरिया। बैक्टीरिया जो है उसमें आप क्या कहोगे, इससे अगर आपके क्या है, क्या क्या बात करें अपन, क्या होता है, टाइफाइड, ठीक है। तो टाइफाइड आपके कौन सा आ जाएगा यहां, सिक्स, कौन सा आ जाएगा, सिक्स। बीजीए जो है वो आपके एक तो क्या करते हैं वाटर ब्लूम यानी कि सेकंड, एक आपके क्या है फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप है तो आपके क्या हो जाएगा थर्ड। इसके अलावा ये आपके क्या है भाई, आपके क्या है वाटर ब्लूम है और फोटोसिंथेटिक आपके क्या है ऑटोट्रॉप्स हैं। तो मिलाएं आप फोर और सेवन यानी कि फोर और सेवन। इसके अलावा ये देख लो कि आपके बैक्टीरिया जो है सी में आपके क्या है, ओनली आपके क्या है सिक्स, तो सी में ओनली सिक्स आपको मिल रहा है यहां, तो यहां आंसर चला जाएगा। देखो मिलाएं वापस, फोर और सेवन, फोर और सेवन, फर्स्ट और फाइव, फर्स्ट और फाइव, फिर आपके क्या है सिक्स तो सिक्स, सेकंड और थर्ड तो सेकंड और थर्ड, आंसर आपके हो जाएगा कौन सा, फोर्थ। ओके बेटा, तो आप 175 की जब बात करोगे तो आप क्या करो, virion is nucleic acid of virus, नहीं, वायरस का न्यूक्लिक एसिड को नहीं कहते। विरियन बेसिकली बेटा आप किसको कहते हो, completely assembled virus outside the host, पोसी के बाहर पूर्ण आपके क्या होता है, विषाणु होता है, उसको अपन बोलते हैं क्या, विरियन। तो आंसर आपके जाएगा कौन सा, फोर्थ।
नेक्स्ट अगर अपन चलें, find out wrong character with their description. Fragmentation, some fungi, filamentous algae, moss, moss protonema. Growth intussusception type in living while accretion type in non living, ठीक है। Metabolism, anabolism and catabolism chemical reaction takes place in organism, सही है। Plant growth localised and takes place for a certain age, ना भाई साहब ये फोर्थ में आपके क्या बोल रहा है बेटा, झूठ बोल रहा है। फोर्थ जो है वो आपके क्या है, रॉन्ग है, क्योंकि यहाँ आपके सर्टेन एज तक ना होके यहाँ आपकी ग्रोथ कैसी होती है, अनडिटर्मिनेट आपके क्या होती है, ग्रोथ होती है, जो आपके क्या है, कंप्लीट लाइफ स्पेन में चलती रहती है। तो रॉन्ग आपके कौन सा हो जाएगा, fourth. Fragmentation, some fungi, filamentous algae और मॉस के प्रोटोनिमा, कुछ कवक, तंतुरूपी शैवाल और मॉस के प्रोटोनिमा में होती है। Growth intussusception type in living while accretion type in non living, सजीवों में इंटूससेप्शन प्रकार की है जबकि निर्जीवों में क्या है, एक्रेशन प्रकार की, सही है। Metabolism, anabolism and catabolism chemical reaction takes place in organism, अपचयी व उपचयी अभिक्रियाएं जो जीवों में होती हैं ये भी सही है। प्लांट ग्रोथ लोकलाइज्ड, बिल्कुल लोकलाइज्ड है, लेकिन takes place for a certain age, स्थानीयकृत तथा एक निश्चित अवस्था तक ना होकर जिंदगी भर कंप्लीट लाइफ स्पेन में होती है। तो यहाँ आपके रॉन्ग जो है वो आपके कौन सा है बेटा, फोर्थ। तो यहाँ आंसर आपके जाएगा कौन सा, फोर्थ। हाँ बेटा, Monera have cell wall are, Monera जिनमें कोशिका भित्ति पाई जाती है, तो देखो कौन कौन से होंगे मोनेरा जिनमें कोशिका भित्ति पाई जाती है। सबसे पहला है एक्टिनोमाइसीज। एक्टिनोमाइसीज में आपके क्या है, सेल वॉल आपके क्या है, होगी, है ना। तो आपके क्या है यहाँ सेल वॉल आपके क्या रहेगी, प्रेजेंट। तो जब moneran have cell wall are, तो एक्टिनोमाइसीज में होगी, दूसरा यूबैक्टीरिया में होगी, माइकोप्लाज्मा में नहीं है, आर्की बैक्टीरिया में होगी, ब्लू ग्रीन एल्गी में होगी। फंजाई आपके क्या है, किंगडम ही अलग है। तो यहाँ कितने हो गए, एक दो तीन और चार। तो आंसर आपके आ जाएगा क्या, चार जो है वो आपके किसमें है, फर्स्ट में। ठीक है बेटा। फाइंड आउट करेक्ट स्टेटमेंट, देखो बेटा फाइंड आउट करेक्ट स्टेटमेंट, सत्य कथन को आपको चुनना है। तो पहला है archaebacteria differ from other bacteria only in having different cell wall structure. Cell wall के साथ साथ सेल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर भी आपके क्या होती है, differ. Bacteria play important role in recycling of nitrogen, phosphorus, iron and sulphur, सही है ये। इसके बाद में कहोगे Nostoc and Anabaena have some specialised cell cells heterocyst four आपके क्या है, किसके लिए होती हैं, एन टू फिक्सेशन, रिप्रोडक्शन आपके इनमें इनसे नहीं होता। Bacteria devoid of rigid cell wall, नहीं, बैक्टीरिया में रिजिड सेल वॉल आपके क्या है, प्रेजेंट होती है। तो यहाँ आपकी करेक्ट आंसर जो है वो बेटा आपके कौन सा है, सेकंड। ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आप क्या कहोगे, देखो which of the following is type of bacteria on the basis of shape.
निम्न में से कौन से आकृति के आधार पर जीवाणु के क्या हैं, प्रकार हैं? तो आप क्या कहोगे, मोनोट्राइकस और आपके क्या है, बेसिलस। ये तो ट्राइकस जो है वो आपके क्या है, फ्लैजिला की प्रेजेंस और एब्सेंस की बेसिस पे आपके आता है ट्राइकस, है ना। एक फ्लैजिला है तो ट्राइकस आपके क्या है, मेनली फ्लैजिला के लिए। तो कोकस आपके कैसा हो जाएगा बेटा, कॉमा शेप आपके क्या है, स्फेरिकल। देखो क्या कहते हो, स्फेरिकल जो है उसको तो अपन कहते हैं क्या, कोकस। स्फेरिकल के लिए आप क्या लेते हो, कोकस। स्फेरिकल जो है उसके लिए अपन कहते हैं क्या, कोकस, है ना। स्फेरिकल जो है इसके लिए आता है कोकस। फिर आपके विब्रियो जो है वो आपके होता है कैसा, कॉमा शेप। फिर आपके रॉड शेप जो है वो आपके कैसे होते हैं, बेसिलस। और आपके क्या है, स्पाइरल जो है उनको अपन कहते हैं क्या, स्पाइरिलम। क्या कह रहे हो आप, स्फेरिकल को आप कहोगे क्या, कोकस, कॉमा शेप को विब्रियो, रॉड शेप को बेसिलस, और स्पाइरल को अपन क्या कहते हैं, स्पाइरिलम। तो मेन शेप के बेसिस पे जो है ये आपके क्या होगा, कोकस और स्पाइरिलम, यानी कि आंसर आपके जाएगा क्या, सेकंड। ठीक है बेटा। Next question, next and last question जो है वो है आपका मैच द कॉलम। चलो मैच करते हैं कॉलम्स को। हेटेरोसिस्ट, हेटेरोसिस्ट जो हैं वो आपके किस में मिलेंगी बताओ, नॉस्टॉक में। और ये नॉस्टॉक में आपके क्या करेंगी, N2 fixation. ठीक है। फिर आप कह रहे हो क्या, मिथेनोजन। मिथेनोजन कहां मिलेंगे, र्यूमेन ऑफ काउ, यानी कि बी का आपके क्या है, first. Archaebacteria most extreme condition में मिलेंगे तो आपके क्या हो जाएगा, फोर्थ। और फोटोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ कौन है, ब्लू ग्रीन एल्गी, तो कौन सा हो जाएगा, सेकंड। तो आंसर आपके चला जाएगा बेटा कौन सा, थर्ड। तो ये बहुत अच्छा एनसीईआरटी बेस्ड आपके क्या रहा बेटा, पेपर रहा। I hope आपका ये पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। फिर भी कोई दिक्कत है तो आपने सॉल्यूशन देख ही लिया। आगे आप क्या है, जो भी चीजें, जो भी आपकी कहाँ दिक्कत हुई, जो भी आपके गलत हुए, उनको आप कंसीडर करें, बहुत अच्छे से एनसीईआरटी को रीड आउट करें। जो भी सिस्टम है, जो भी आपके टेस्ट हो रहे हैं, उनको बेटा आप क्या करें, फॉलो करें। ओके बेटा, thank you. जय CLC, जय जय CLC, जय जय CLC. Thank you.